हेलो दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों अब हम एनालिसिस करने वाले हैं निफ्टी फिफ्टी का। यहाँ पे आप देखेंगे आपको वन डे का टाइम फ्रेम दिखाया गया है। दोस्तों मुझे कल यानी कि लास्ट वाले वीडियो में इतने कमेंट आए, कल भी आए और परसों भी आए, जब मैं लोगों को ये समझा रहा था कि ये एक रजिस्टेंस जोन बना हुआ है, एक रजिस्टेंस लाइन बनी हुई है, और काफी लोग कमेंट कर रहे थे कि सर आप इतने दिनों से रजिस्टेंस कह रहे हो, रजिस्टेंस कह रहे हो और मार्केट पॉजिटिव पॉजिटिव होता जा रहा है। तो मैं उनसे कहूंगा ऐसे लोग अंधे हैं जिन्हें मार्केट का दिखाई नहीं दे रहा। आज ही आप एग्जाम्पल देख सकते हैं, यहाँ पे देखो, यहाँ पे रिटेस्ट आया था, यहाँ पे देखो रिटेस्ट किया था मार्केट ने, इतना नीचे गया था। तो यही तो चीज आपको समझाई जाती है कि एक रजिस्टेंस जोन दिखाई दे रही है। रजिस्टेंस जोन का मतलब ये नहीं होता कि मार्केट यहीं से गिर जाएगा या गिरना शुरू हो जाएगा या गिरता गिरता इतना आ जाएगा। तो थोड़ा सा लॉजिक को समझा करो। इसका मतलब ये होता है कि कुछ प्रॉफिट बुकिंग आपको जरूर देखने को मिलेगी और यही चीज आपने आज देखी है। जब आपको लास्ट वीडियो में बताया गया था कि एक रजिस्टेंस जोन बन रहा है और वे लोग वीडियो भी देखते हैं कमेंट करने के लिए, वीडियो भी देखेंगे और फिर बताएंगे भी कि मतलब नहीं जाएगा, ऊपर जाएगा, गैप अप होगा, ये होगा, वो होगा, पर लॉजिक नहीं समझने के। आपको दो लॉजिक दिए गए थे कि नेगेटिव मोमेंटम क्यों रहेगा और दोनों के दोनों सही आपको यहाँ पे साबित होते हुए दिखाई दे रहे हैं। साफ साफ आपने आज देखा, आपको नेगेटिव मोमेंटम जरूर देखने को मिला और इस रेजिस्टेंस लाइन ने नेगेटिव भी रिएक्ट किया है मार्केट ने और रेजिस्टेंस की तरह भी मार्केट आपको यहाँ पे रिएक्ट करता हुआ नजर आया। ये तो सब कुछ आपकी आंखों के सामने। कल भी हमारे लिए सेम ही थ्योरी रहेगी कि मार्केट इसे रेजिस्टेंस की तरह एक्ट कर रहा है। यहाँ पे हमें दो पैटर्न नजर आ रहे हैं। पहला पैटर्न तो हमें देखने को मिल रहा है वन डे के टाइम फ्रेम पे, मैंने लास्ट वीडियो में भी समझाया था, और एक और पैटर्न हमें नजर आ रहा है जो कि हमें 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे नजर आ रहा है। यहाँ पे ये वाला जो कि हम अभी डिस्कस करने वाले हैं, ये कभी-कभी बनता है और जब भी बनता है आपको प्रॉफिट देके जाता है। किस तरीके से बनता है हम सारी चीजें एक्सप्लेन करेंगे। फिलहाल जो लोग मेरी सीरियस वीडियो देखते हैं, सीरियस होके वीडियो देखते हैं, वे जरूर कमेंट करके बताएंगे कि उन्हें इन एनालिसिस से बेनिफिट हो रहा है कि नहीं हो रहा है। और जिन्हें जो इस तरह के कमेंट कर रहे हैं कि नेगेटिव नहीं था, ये था वो था, मैं उन्हें कहूंगा फिर से कमेंट करना है आपको ये देख के कि उन ये बात सही साबित हो रही है कि नहीं हो रही है। तो चलो हम समझते हैं, जो जो कह रहा है उसे कहने दो, हम यहाँ पे एनालिसिस पे आते हैं। जो लोग सीरियस है वो ध्यान से समझो। मैंने आपको चार पैटर्न्स बताए हुए हैं। ट्रायंगल वाले पैटर्न आपको बताए गए हैं, ट्रेंड लाइन से मिलकर बना हुआ पैटर्न आपको बताया गया है और पैरेलल लाइन से मिलकर बना हुआ पैटर्न आपको बताया गया है। यहाँ पे जो पैटर्न हमें नजर आ रहा है ये वाला पैटर्न नजर आ रहा है। ऊपर आपको रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है, नीचे आपको सपोर्ट दिखाई दे रहा है।
और मार्केट इसी रेंज को फॉलो करता हुआ चला। ध्यान रखना टाइम फ्रेम है वन डे का, हर एक कैंडल एक दिन को रिप्रेजेंट कर रही है, यानी कि पूरे दिन किस तरीके से मार्केट मोमेंटम कर रहा है वो सिचुएशन हमें दिखाई दे रही है। यहां से हमें हेल्प क्या मिलेगी, अगर मार्केट ने नेगेटिव मोमेंटम दिखाया और आपने सेलिंग पोजीशन बना रखी है तो जैसे ही मार्केट इस सपोर्ट लाइन के नजदीक आएगा आपको अपना प्रॉफिट बुक कर लेना है। देखो देने को इसका ब्रेकडाउन भी मिल सकता है हमें, ब्रेकडाउन मिला तो हम दोबारा से एंट्री भी ले सकते हैं अगर कैंडल की क्लोजिंग होती है, लेकिन यहाँ पे हम अपना प्रॉफिट बुक करना जरूरी समझेंगे क्योंकि जब जब मार्केट ने इसे टच किया है, मार्केट ने इसे पुश किया है ऊपर की तरफ, यानी कि यहाँ से बायर्स हावी होते हुए आपको दिखाई दिए है जो मार्केट को पुश करके ऊपर की तरफ ले गए। सेम ही सिचुएशन हमें ऊपर वाली लाइन पे नजर आ रही है। अगर आपने बाइंग पोजीशन बनाई हुई है तो जैसे ही मार्केट ऊपरले वाली लाइन को टच करेगा, यानी कि रेजिस्टेंस लाइन को टच करेगा, आपको तुरंत अपना प्रॉफिट बुक करना है। क्योंकि आप यहाँ पे देखेंगे जब जब मार्केट ने इसे टच किया है, सेलर्स ने मार्केट को नीचे की तरफ पुश किया है, और ये एग्जाम्पल आप यहाँ पे साफ साफ आपकी आंखों के सामने देख सकते हैं। दूसरा यहाँ पे एक और डिस्कशन करते हैं, अगर आपको मिल जाता है इसका ब्रेकडाउन, यानी कि पूरा दिन खत्म होने के बाद कैंडल की क्लोजिंग अगर नीचे मिलती है तो डेफिनेटली हमें एक सेलिंग अपॉर्चुनिटी मार्केट में मिल सकती है, मार्केट में नेगेटिव मोमेंटम की शुरुआत हो सकती है, इस रेंज से मार्केट बाहर निकल सकता है। अगर आपको इसका ब्रेकआउट मिलके कैंडल की क्लोजिंग ऊपर मिल गई तो डेफिनेटली आपको एक पॉजिटिव मोमेंटम की उम्मीद हो सकती है और एक बाइंग अपॉर्चुनिटी मार्केट में देखने को मिल सकती है। जब होगी तब का तब डिस्कशन करेंगे, फिलहाल आपको क्या करना है वो मैं आपको समझा चुका हूं। अब आज का मोमेंटम देखते हैं, आज हमें किस तरीके से सिचुएशन देखने को मिली। जैसे कि आप देखेंगे आज मार्केट पहले तो थोड़ा बहुत अप डाउन रहा, लेकिन फिर एक साइडवेज मोमेंटम में चला गया। और साइडवेज मोमेंटम में मैंने आपको हमेशा कहा है आपको ट्रेडिंग को अवॉइड करना है, ट्रेडिंग नहीं करनी है। जो करेंगे भी डेफिनेटली उन्हें लॉसेस का सामना करना पड़ता है, क्योंकि मार्केट ने यहाँ पे कोई खास मोमेंटम नहीं दिया है, एक साइडवेज जोन में चला गया। हालांकि यहाँ पे भी हमारा एक पैटर्न क्रिएट होता है, अगर आप सिर्फ इतने को ही ड्रॉ करना चाहो, यहाँ पे आपको एक रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है, यहाँ पे आपको क्या दिखाई दे रहा है, यहाँ पे आपको सपोर्ट दिखाई दे रहा है। जो मैंने आपको चार पैटर्न्स बता रखे हैं तो उनमें से पैरेलल पैटर्न नजर आ रहा है। अगर इसका ब्रेकआउट मिल गया, प्राइस ऊपर सस्टेन कर गया, तो आपको मिल सकती है बाइंग अपॉर्चुनिटीज। लेकिन इस सिचुएशन में आपको ध्यान ये रखना है, जो टेंथ का यानी कि आज का डे हाई है, इसका भी ब्रेकआउट मिलना चाहिए, तभी आप बाइंग अपॉर्चुनिटीज के बारे में सोच के चल सकते हो। और इतनी सारी अपॉर्चुनिटी आपको कल के लिए मार्केट में दिखाई दे रही है। एक तो मैंने अभी डिस्कस की वन डे के टाइम फ्रेम पे, एक पैटर्न आपको ये नजर आ रहा है, एक मैं इसके बाद डिस्कस करूंगा। तो इतनी अपॉर्चुनिटी एक साथ कभी-कभी मिलती है या सालों में कभी-कभी मिलती है, तो इसलिए एक एक पॉइंट को ध्यान से समझना। वहीं पे बात करें, नीचे आपको ये सपोर्ट जोन दिखाई दे रहा है। अगर मार्केट ने इसका ब्रेकडाउन दे दिया तो आपको सेलिंग अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। सीधा सीधा आपके लिए टारगेट हो सकता है जो टेंथ का लो बना है, पहला तो टारगेट आपके लिए यही हो सकता है। अगर इसका ब्रेकडाउन मिल गया तो यहाँ पे आपके लिए डे लो के ब्रेकडाउन वाली स्ट्रेटेजी भी काम करती हुई नजर आएगी। नीचे की तरफ और क्या टारगेट होंगे वो हम आगे डिस्कस करेंगे, प्राइस एक्शन की मदद से भी डिस्कस करेंगे, पिवट पॉइंट की मदद से भी डिस्कस करेंगे और ऑप्शन चेन की मदद से भी डिस्कस करेंगे। सारी चीजों को हम डिटेल में डिस्कस करेंगे।
फिलहाल आपको यहाँ पे क्या समझना है, यहाँ पे हमने ये समझा कि मार्केट ने एक साइडवेज मोमेंटम दिखाया और हमारा एक पैटर्न क्रिएट हुआ। बस हमें इंतजार करना है, या तो इसका ब्रेकआउट मिल जाए या ब्रेकडाउन मिल जाए। अगर इसी जोन में घूमता रहा मार्केट तो हमें ट्रेडिंग को अवॉइड करना है। क्लियर हो गया यहाँ तक। अब अगले पैटर्न को भी हम देख लेते हैं। यहाँ पे हमें एक ट्रायंगल वाला पैटर्न नजर आ रहा है। मैंने आपको दो ट्रायंगल वाले पैटर्न बताए गए हैं। यहाँ पे ये वाला पैटर्न आपको दिखाई दे रहा है। ऊपर आप देखेंगे ऊपर साफ साफ आपको रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है, नीचे आपको एक ट्रेंड लाइन दिखाई दे रही है जिसकी market as a support respect करता हुआ अभी तक चल रहा है। इस तरीके से मोमेंटम क्रिएट हो रहा है। जितना ही नैरो होता जाएगा उतना ही हमारे लिए बेनिफिशियल है। अब इसे एक एक पॉइंट को ध्यान से समझो, यहाँ पे जो मैं समझाऊंगा, क्योंकि अगर थोड़ी सी भी सावधानी हटी या कोई सी भी चीज आपने मिस कर दी तो ट्रेड आपका उल्टा पड़ सकता है। अगर आप इस एक बार इस रेक्टेंगल को, इस ट्रायंगल को आप भूल जाओ और एक रेक्टेंगल के बारे में सोचो, यहाँ पे ऊपर मैंने आपको क्या बताया था, अगर इस पूरे जोन को देखोगे, इस जोन को जो कि हमने अभी डिस्कस किया है, मैं आपको फिर से वापस लेके चलता हूं। यहाँ पे हमने डिस्कस किया है इस रेक्टेंगल को, तो फिर से हम वहीं पे आते हैं और डिस्कस करते हैं। यहाँ पे मैं आपको क्या समझाने की कोशिश कर रहा हूं, आपको ये वाला पैटर्न भी ड्रॉ करके रखना है, साथ ही साथ वो वाला भी ड्रॉ कर लेना है। अब मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं, क्योंकि अगर मान लो इसका ब्रेकडाउन मिला, हमारी ये थ्योरी क्या कहती है, अगर आपको इसका ब्रेकआउट मिला, प्राइस ऊपर सस्टेन हो गया तो आपको बाइंग अपॉर्चुनिटी मिलेगी। अगर आपको मिला इसका ब्रेकडाउन, प्राइस नीचे सस्टेन हो गया तो आपको मिल सकती है सेलिंग अपॉर्चुनिटीज। ये चीज आपको यहाँ पे दिखाई दे रही है। लेकिन अगर आपको इसका ब्रेकडाउन मिल गया और आप सेलिंग अपॉर्चुनिटी लेके बैठ गए, सेलिंग पोजीशन बना के बैठ गए, लेकिन एक सपोर्ट और भी तो नजर आ रहा है हमें, ये भी तो सपोर्ट जोन है, तो हमें इसका भी ब्रेकडाउन मिलना चाहिए अच्छे खासे वॉल्यूम के साथ, तभी आप सेलिंग अपॉर्चुनिटी के बारे में सोच सकते हैं। अब पता चल गया मैंने यहाँ पे क्यों ड्रॉ किया। वहीं ऊपर की तरफ भी बात करते हैं। ऊपर हमें एक रेजिस्टेंस जोन दिखाई दे रहा है जिसकी मार्केट रेस्पेक्ट कर रहा है। अगर आपको इसका ब्रेकआउट मिल गया, प्राइस ऊपर सस्टेन कर गया, तो आपको बाइंग अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। लेकिन मैंने आपको बताया है अभी कि भले ही ब्रेकआउट मिल जाए, आपको टेंथ का जो डे हाई है इसके भी ब्रेकआउट का इंतजार करना है। इसका अगर ब्रेकआउट मिला तो यहाँ पे डे हाई के ब्रेकआउट वाली स्ट्रेटेजी भी आपको काम करती हुई दिखाई देगी। साथ के साथ मार्केट एक रेजिस्टेंस जोन से भी बाहर निकलेगा। दूसरा, ट्रैप में नहीं फंसना है आपको। ट्रैप किस तरीके से, मैं आपको हर वीडियो में समझाता हूं। मान लो ये एक रेजिस्टेंस जोन है और मार्केट ऐसे जाता है तो तुरंत ही बाइंग पोजीशन नहीं बनानी है, पहले कैंडल को क्लोज होने दो और प्राइस ऊपर सस्टेन होने दो, तभी आपको बाइंग अपॉर्चुनिटीज के बारे में सोचना है। क्योंकि कई बार क्या होता है, मार्केट ऐसे जाएगा, आप बाइंग पोजीशन बना के बैठ जाएंगे, लेकिन वो फिर ऐसे जाएगा और क्लोजिंग देके इस तरीके से गिरना शुरू हो जाएगा। फॉर एग्जाम्पल, एग्जाम्पल भी लेते हैं, एग्जाम्पल भी देखो, जैसे मान लो ये एक रेजिस्टेंस जोन था, आप इस रेड वाली कैंडल को देखो, मार्केट ऊपर गया, कैंडल क्लोज तो नहीं हुई, यानी कि बहुत सारे लोगों ने सोचा होगा कि डे हाई का भी आपको ब्रेकआउट मिल गया और मार्केट रेजिस्टेंस जोन से भी बाहर निकल गया, रेजिस्टेंस जोन का भी ब्रेकआउट मिल गया, डबल डबल कंफर्मेशन होगा, बाइंग पोजीशन बना के बैठ जाओ। लेकिन उन्होंने कैंडल के क्लोज होने का इंतजार ही नहीं किया और यहाँ पे देखो क्या हो गया, मार्केट रिवर्स हो गया, तो उनके लॉसेस हुए होंगे। इसलिए प्रॉपर कैंडल के ब्रेकआउट का इंतजार करना है, प्लस प्राइस सस्टेन का इंतजार करना है। क्यों मैं ऐसा कह रहा हूं, दूसरा एग्जांपल ले लो, आज ही दिखाई दे रहा है आपको, नीचे आपको एक सपोर्ट जोन दिखाई दे रहा था कि इस वाली कैंडल को देखो, इसने ब्रेकडाउन दे दिया। काफी लोगों ने सोचा होगा ब्रेकडाउन दे दिया, चलो सेलिंग पोजीशन बना लेते हो, लेकिन प्राइस सस्टेन होने का इंतजार ही नहीं किया और अगली कैंडल ने फिर से अंदर इसी जोन में चला गया और फिर रेजिस्टेंस की तरह एक्ट करा, मार्केट रिवर्स आया ही नहीं। तो समझ रहे हो ना कि ब्रेकआउट मिले चाहे ब्रेकडाउन मिले, उसके बाद हमें प्राइस सस्टेन हो रहा है कि नहीं ये भी क्रॉस चेक करना होता है। और वॉल्यूम किसका इंक्रीज हो रहा है, बायर्स का इंक्रीज हो रहा है या सेलर्स का इंक्रीज होता है, वो भी हमें देखना होता है, तभी एक पोजीशन मार्केट में बनती है। ये नहीं कि अंधाधुंध कुछ भी पोजीशन डाल रहे हो कि भाई चलो नीचे गिर रहा है पी ले लेते हैं, या ऊपर की तरफ भाग रहा है सी ले लेते हैं, ब्रेकआउट मिल गया तो यहाँ पे सी ले लेते हैं, ब्रेकडाउन मिल गया तो पी ले लेते हैं। इस तरीके से ट्रेडिंग नहीं करनी। अगर आप इस तरीके से कर रहे हैं तो अभी छोड़ दो, पहले लर्निंग पे फोकस करो, अर्निंग अपने आप हो जाएगी। तो यहाँ तक सारी चीजें क्लियर होगी। अगर कुछ भी समझ में ना आया हो वीडियो को वापस जाके देखना है और फिर से आना है। अगर तब भी समझ में ना आए तो आपको कमेंट करना है। अगर ज्यादा लोगों की समस्या हुई तो उसे डिस्कस जरूर किया जाएगा। आगे बढ़ते हैं। अब मैं आपको सीधा लेके चलता हूं प्राइस एक्शन की मदद से सपोर्ट और रेजिस्टेंस पे। अगर आपको गैप अप ओपनिंग देखने को मिलती है या फिर फ्लैट ओपनिंग देके मार्केट आपको पॉजिटिव मोमेंटम दिखाता है, दोनों ही सिचुएशन पे जो हमें रेजिस्टेंस नजर आ रहा है 17,600 पे नजर आ रहा है। ये हमने लास्ट टाइम भी आपके साथ डिस्कस किया था। यहाँ पे आप देखेंगे दोनों चीजें समझो, ये एक रेजिस्टेंस जोन मैंने बताया था, इसका ब्रेकआउट मिल जाएगा, लेकिन मैंने आपको साफ साफ बताया था टेंथ का जो डे हाई है इसका भी ब्रेकआउट मिलना चाहिए। उस सिचुएशन पे अगला रेजिस्टेंस हमारा 17,600 बनता है। अगर आपको इसका भी ब्रेकआउट मिलता है तो 17,700 आपके लिए अगला रेजिस्टेंस रहने वाला है। वहीं पे दूसरा डिस्कशन कर लेते हैं। अगर आपको गैप डाउन ओपनिंग देखने को मिलती है फिर फ्लैट ओपनिंग देके मार्केट आपको नेगेटिव मोमेंटम दिखाता है, इन दोनों ही सिचुएशन में जो हमें सपोर्ट नजर आ रहा है ये 17,450 पे हमें सपोर्ट देखने के लिए मिल रहा है। यहाँ पे आज के दिन यानी कि टेंथ को भी मार्केट ने सपोर्ट लिया है। उससे पहले आप एट्थ को देखेंगे, पहले मार्केट ने रेजिस्टेंस की तरह एक्ट किया है, ब्रेकआउट मिलने के बाद मार्केट ने यहाँ पे सपोर्ट लिया है। फिफ्थ को आप देखेंगे मार्केट यहाँ पे रेजिस्टेंस की तरह एक्ट करता हुआ नजर आया। फोर्थ को देखो, फोर्थ को भी मार्केट ने यहाँ पे रेजिस्टेंस की तरह एक्ट किया है। इतनी बार ये लेवल इंपॉर्टेंट रहा है। तो ये 17,450 आपके लिए सपोर्ट लेवल रहने वाला है। अगर इसका भी ब्रेकडाउन मिला फिर आप देखेंगे 17,350 लेवल यहाँ पे आप देखेंगे एट्थ को ही देखो, एट्थ को मार्केट ने यहीं पे सपोर्ट लेके आपको पॉजिटिव मोमेंटम दिया है। फिफ्थ को देखो, फिफ्थ में जब मार्केट में गिरावट आई थी इसी जोन में सपोर्ट लिया था। फोर्थ को देखो, फोर्थ को मार्केट ने इस जोन में रेजिस्टेंस की तरह एक्ट किया, ब्रेकआउट मिलने के बाद फिर सपोर्ट की तरह एक्ट करता हुआ नजर आया। थर्ड को देखो, मार्केट यहाँ पे रेजिस्टेंस की तरह एक्ट करता हुआ नजर आया। सेकंड को देखो, मार्केट यहाँ पे रेजिस्टेंस की तरह एक्ट करता हुआ नजर आया, ब्रेकआउट मिलने के बाद सपोर्ट लेता हुआ नजर आया। फर्स्ट अगस्त को देखो, मार्केट यहाँ पे रेजिस्टेंस की तरह एक्ट करता हुआ आपको दिखाई दे रहा है। तो ये तो लेवल हो गए सपोर्ट लेवल और रेजिस्टेंस लेवल मैं आपको बता चुका। अब सबसे इंटरेस्टिंग चीज का डिस्कशन कर लेते हैं जहां पे हमें ट्रेडिंग नहीं करनी है। अब ये भी कल के लिए समझना काफी जरूरी हो जाता है क्योंकि कल है एक्सपायरी, तो इसलिए एक एक पॉइंट को समझना। यहाँ पे ट्रेडिंग जोन, जोन मैंने आज थोड़ा सा डिफरेंट लिया है, क्यों लिया है मैं आपको वो भी एक्सप्लेन करूंगा। मैं इसे थोड़ा सा जूम कर लेता हूं जिससे आपको चीजें क्लियर हो जाए। ओके, यहाँ पे आपको दो रेड लाइन दिखाई दे रही है। ऊपर लेवल लाइन की बात करेंगे 17,566 की दिखाई दे रही है, जो कि टेंथ का हाई भी है। एक एक पॉइंट नोटिस करना। यहाँ पे नीचे लेवल लाइन 17,443 आपको दिखाई दे रही है, जो कि आप देखेंगे टेंथ का लो भी है। अब अगर आप नोटिस करो, ये सारी चीजों को समराइज करो, एक जगह कॉम्बिनेशन बनाने की कोशिश करो, तो आपको यहाँ पे एक रेजिस्टेंस जोन दिखाई देगा। जब आपको ये रेजिस्टेंस जोन बताया गया था, मैंने आप बताया इसका ब्रेकआउट अगर मिल गया तो बाइंग पोजीशन मत बनाना, आपको इंतजार करना है टेंथ के डे हाई के ब्रेकआउट का भी। तो इसलिए मैंने नो ट्रेडिंग जोन को यहाँ पे सेट कर दिया, जिससे कि आपको सारी चीजें क्लियर हो जाए कि कहां तक आपको ट्रेडिंग नहीं करनी है। क्लियर है? यहाँ पे आपको इस सिचुएशन में मिलेगी बाइंग अपॉर्चुनिटी। अब ऊपर की तरफ क्या लेवल रहेंगे वो भी हम आगे डिस्कस करेंगे। अब नीचे का भी समझ लो। नीचे मैंने नो ट्रेडिंग जोन यहाँ पे क्यों सेट किया है, 17,443 पे क्यों सेट किया है। यहाँ पे आपको एक सपोर्ट जोन बताया गया था, आ, साथ ही साथ यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन भी आपके साथ डिस्कस की गई है, ये भी ट्रेंड लाइन है। मैंने आपको कहा था अगर इसका ब्रेकडाउन मिल जाए तब भी सेलिंग नहीं करनी है, इसका ब्रेकडाउन मिल जाए तब आपको सेलिंग अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। साथ ही साथ मैंने आपको ये भी बताया है कि अगर आप यहीं पे सेलिंग बनाते हो तो आपके लिए पहला टारगेट यही रहेगा, पहला सपोर्ट लेवल यही रहेगा। तो पॉसिबिलिटी ये रहेगी या तो मार्केट यहीं से ही सपोर्ट लेके ऊपर चला जाए, लेकिन अगर इसका ब्रेकडाउन दे दिया तो आपको तीन कंफर्मेशन मिल सकते हैं। इस ट्रेंड लाइन का भी आपको ब्रेकडाउन मिल रहा है जो कि ये सपोर्ट लाइन है, साथ के साथ जो ये यहाँ पे जो ये सपोर्ट जोन है आपको इसका भी ब्रेकडाउन मिल रहा है, साथ ही साथ टेंथ के डे लो का भी ब्रेकडाउन मिल रहा है। और अगर वॉल्यूम अच्छा खासा रहा, वॉल्यूम पे नजर रखनी है, अगर वॉल्यूम अच्छा रहा तो आपको अच्छी सेलिंग अपॉर्चुनिटी मिलेगी, लेकिन अगर वॉल्यूम नहीं रहा तो मार्केट साइडवेज होने की पॉसिबिलिटी दिखा देगा और तब भी आपको ट्रेडिंग नहीं करनी है। क्लियर होगा? ये थोड़ा सा आपको कंफ्यूजिंग लगा होगा, इसलिए मैं कहूंगा दोबारा देख लेना। जो नो ट्रेडिंग जोन मैंने आपको समझाया, सारी चीजें मैंने यहीं पे कंबाइन कर दी जो हमने पीछे डिस्कस की है, तो इसे एक बार और देख लेना। फिलहाल मैं ऊपर की तरफ के लेवल डिस्कस कर लेता हूं, नीचे की तरफ के लेवल डिस्कस कर लेता हूं पिवट पॉइंट की मदद से। यहाँ पे समझते हैं, यहाँ पे आप देखेंगे अगर निफ्टी फिफ्टी में आपको एक पॉजिटिव मोमेंटम देखने के लिए मिलता है, ऐसी स्थिति में जो हमें पहला रेजिस्टेंस नजर आ रहा है ये 17,549 पे आपको दिखाई दे रहा है। अगर आपको इसका ब्रेकआउट मिलता है जो हमें दूसरा रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है 17,595 पे आपको दिखाई दे रहा है। अगर आपको इसका भी ब्रेकआउट मिलता है जो हमें तीसरा रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है 17,666 पे आपको दिखाई दे रहा है। वहीं पे बात करें निफ्टी फिफ्टी में अगर आपको देखने को मिला नेगेटिव मोमेंटम, ऐसी स्थिति में जो हमें पहला सपोर्ट नजर आ रहा है 17,478 पे नजर आ रहा है। अगर मार्केट ने इसका ब्रेकडाउन दे दिया जो हमें दूसरा सपोर्ट नजर आ रहा है 17,405 पे नजर आ रहा है। अगर आपको इसका भी ब्रेकडाउन मिल गया जो हमें तीसरा सपोर्ट नजर आ रहा है, तीसरा सपोर्ट बताने से पहले मैं आपको बता दूं किसी भी तरह का ना तो कोई बाय रिकमेंडेशन है ना ही कोई सेलिंग रिकमेंडेशन है, ये जस्ट educational पर्पज से बनाई गई एनालिसिस वीडियो है। इन्वेस्ट करने से पहले आपको अपनी रिसर्च करनी है, अपने इन्वेस्टर की सलाह लेनी है, क्योंकि प्रॉफिट भी आपका होने वाला है, लॉस की जिम्मेदारी भी आपको अपने आप लेनी है। जो यहाँ पे हमें तीसरा सपोर्ट नजर आ रहा है ये 17,360 पे आपको तीसरा सपोर्ट देखने के लिए मिल रहा है। अब एक नजर हम ऑप्शन चेन पे भी डाल लेते हैं। जैसे कि आपको पता है कल के दिन एक्सपायरी है 11 अगस्त की। कॉल की साइड हम देखने वाले हैं रेजिस्टेंस को, पुट की साइड हम देखने वाले हैं सपोर्ट को। रेजिस्टेंस की बात करेंगे तो 17,600 पे आपको एक रेजिस्टेंस नजर आ रहा है, ये लेवल आपके साथ डिस्कस किया गया है। जहां पे आप देखेंगे 66.1 लाख का आपको यहाँ पे ओपन इंटरेस्ट दिखाई दे रहा है। अगर मार्केट ने इसका ब्रेकआउट दिया 17,700, ये भी लेवल आपके साथ डिस्कस किया गया है। यहाँ पे आप देखेंगे 57.1 लाख का आपको यहाँ पे ओपन इंटरेस्ट दिखाई दे रहा है। वहीं पे बात करें सपोर्ट की तो 17,500 पे आप देख सकते हैं सपोर्ट नजर आ रहा है, जहाँ पे आप देखेंगे 66.7 लाख का आपको यहाँ पे ओपन इंटरेस्ट दिखाई दे रहा है। अगर मार्केट ने इसका ब्रेकडाउन दिया फिर आप देखेंगे 17,400, जहां पे आपको 66.2 लाख का यहाँ पे ओपन इंटरेस्ट दिखाई दे रहा है। दोस्तों ये तो डिस्कशन हो गया ऑप्शन चेन की मदद से सपोर्ट और रेजिस्टेंस कहाँ पे नजर आ रहे हैं। अगर आप अपनी नॉलेज को इंक्रीज करना चाहते हैं तो आप हमारी Website पे विजिट कर सकते हैं। Website का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। यहाँ पे जाके आप चार्ट पैटर्न्स और कैंडलस्टिक पैटर्न से रिलेटेड जाके वीडियोस देखो, कंटेंट पढ़ो, अपनी नॉलेज को इंक्रीज करो और उन्हें शेयर मार्केट में अप्लाई करने की कोशिश करो, पहचानने की कोशिश करो। ठीक है दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो को लाइक कर देना और कमेंट जरूर करना, और वे लोग जरूर कमेंट करना जो कह रहे थे रेजिस्टेंस की तरह एक्ट नहीं करेगा, वे जरूर कमेंट करके बताना जो कह रहे थे गैप अप ओपनिंग होगी, ऐसा होगा वैसा होगा, उन्हें जरूर कमेंट करना है ईमानदारी से कि वे गलत साबित हुए। ठीक है दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी अच्छे कंटेंट के साथ। Thank you.